हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप अच्छे होंगे और आपका पढ़ाई अच्छा चल रहा होगा। चलिए आज के इस वीडियो में हम देखेंगे dfccil Exam के लिए general science का क्वेश्चन देखेंगे। इसमें हम जो पीछे वीडियो आपको दिए थे, इसमें हम physics का miscellaneous question दिए थे। इसमें एक्चुअली 100 क्वेश्चन है, तो हम 50 आपको पीछे वाले वीडियो में करा दिए थे और आप लोगों का रिस्पॉन्स उसमें बहुत अच्छा रहा था। तो इसीलिए हम जो 50 और miscellaneous question बचा हुआ है physics का, general science का, ये हम आपको आज करा देंगे, ठीक है। और ये सभी के सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप एक बार इसे जरूर देखिए, आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा इसे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन, यानी कि इक्यावन नंबर क्वेश्चन, ठीक है। तो देखिए क्या कह रहा है कि which one of the following statement is not correct, तो कौन सा इसमें करेक्ट नहीं है आपसे पूछ रहा है। तो देखिए इसमें ऑप्शन चार जो है करेक्ट नहीं कह रहा है, power is a vector quantity, नहीं, पावर कैसा होता है तो स्केलर क्वांटिटी होता है। देखिए अगर आप इंग्लिश में समझते तभी भी, हिंदी में समझते तभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, हम सब समझा देंगे आपको। देखिए पावर कैसा होता है तो स्केलर क्वांटिटी होता है, तो ये यहाँ पे गलत दिया हुआ है। स्केलर का मतलब क्या होता है तो अदिश राशि, ठीक है, और वेक्टर का मतलब होता है सदिश राशि। वेक्टर मतलब होता है जिसमें क्या हो तो मैग्नीट्यूड भी हो और डायरेक्शन दोनों हो, और स्केलर मतलब क्या होता है कि सिर्फ उसके पास मैग्नीट्यूड हो। समझ गए बातों को। चलिए ऑप्शन हम एक और दो देख लेते हैं, इसमें क्या करना है। चलिए हम इधर करके थोड़ा सा ऑप्शन एक दो भी देख लेते हैं क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट है। देखिए ऑप्शन एक क्या कह रहा है कि if the mass of a body is double then kinetic energy is also double. सही बात कह रहा है। देखिए काइनेटिक एनर्जी होता क्या है, पहले आप ये फार्मूला भी याद रखिए कि हाफ एम we square होता है। तो मास यहाँ क्या है, मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो अगर हम मास को डबल कर दे तो फिर से काइनेटिक एनर्जी यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो हाफ और डबल कर देंगे तो टू एम और we square हो जाएगा। तो यहाँ पे देख रहे हैं काइनेटिक एनर्जी कैसा हो जाएगा, डबल हो जाएगा, तो मतलब ये बात सही है। चलिए अब ऑप्शन नंबर हम कौन सा देख लेते हैं, दो देखते हैं। देखिए दो क्या है, if the velocity of a body is half then kinetic energy becomes one fourth. तो सही बात है। देखिए काइनेटिक एनर्जी क्या होता था, one by two half M V square होता था। जब इसको आप आधा कर दीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा, एक बटा चार बच जाएगा, क्योंकि देखिए वन बटा टू एम और वी बटा कितना दो, ठीक है। इसका अगर होल स्क्वायर कीजिएगा तो ये यहाँ पे निकल करके बाहर में आके क्या चार बन जाएगा और यहाँ से ही हट जाएगा। समझ गए बातों को, तो वन फोर्थ हो जाएगा, ये भी सही है। और तीसरा नंबर देखिए क्या कह रहा है कि एनर्जी is scalar quantity, तो बिल्कुल सही है, एनर्जी और पावर दोनों कैसा होता है तो स्केलर क्वांटिटी होता है। चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। देखिए क्या है आपका बावन नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, देखिए कह रहा है हॉर्स एंड डॉग, मतलब दो हैं, एक तो घोड़ा है और एक कुत्ता है, ठीक है। Running with a same speed, मतलब दोनों का वेलोसिटी क्या है तो सेम है, we one is equal to में we to है। आगे क्या कर रहा है, if the weight of the horse is five times weight of किसका, तो मतलब डॉग का। अब देखिए हम ये अगर हॉर्स का मान लीजिए और ये डॉग का मान लीजिए, ठीक है, तो इसका अगर हम मास मान लेते हैं एम वन, तो इसका मास कितना हो जाएगा, इसका हो जाएगा अगर एम टू, तो हम इसमें अगर दोनों में रिलेशन देखेंगे तो एम वन is equal to कितना हो जाएगा, फाइव टाइम्स इंटू में एम टू हो जाएगा। यही बात हो जाएगा, यही कह रहा है क्वेश्चन में। कह रहा है what is the ratio of kinetic energy. तो देखिए अगर हम काइनेटिक एनर्जी लिखे किसके लिए, हॉर्स के लिए लिख रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हम काइनेटिक एनर्जी किसके लिए लिख रहे हैं, तो डॉग के लिए लिख रहे हैं। तो हॉर्स के लिए क्या लिखे, तो हाफ एम और we one, M one होगा यहाँ पे और we one का होल स्क्वायर बटे में कितना, तो हाफ एम टू और we to का होल स्क्वायर, ठीक है। अब ये देखिए ये कट जाएगा, ठीक है, और ये V one V two same है, ये भी कट जाएगा, लेकिन M one M two same है क्या, नहीं ना, तो एम वन क्या है फाइव एम टू के बराबर है, तो फाइव कितना हो जाएगा यहाँ पे एम टू और बटे में कितना एम टू हो जाएगा, तो इससे ही कट जाएगा, तो रेशियो क्या आ जाएगा आपके पास फाइव रेशियो वन आ जाएगा। समझ गए बातों को। देखिए एक्चुअली हम ये समझने के लिए लिखे हैं क्योंकि बहुत लोगों को ये चीज़ें समझ में आता है, लेकिन कुछ लोगों को नहीं भी आते रहता है, तो एक्चुअली सबको लेकर के चलना होता है ना। अगर आपको आता है तो रिविजन कर लीजिए और नहीं आता है तो सीख लीजिए, समझ गए ना बातों को। तो ऑप्शन कौन हो जाएगा, दो हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन हम देखते हैं। आपका तिरपन नंबर क्वेश्चन क्या है, देखिए कह रहा है कि what is the escape velocity of object. Escape velocity क्या होता है कि अगर इस वेलोसिटी से हम कोई भी चीज़ को अगर अर्थ से फेंकते हैं तो ये रिटर्न नहीं आएगा, ये ग्रेविटेशनल फील्ड को पार कर जाएगा, समझ गया। तो ये होता क्या है, एस्केप वेलोसिटी जो होता है इसको हम कैसे लिखते थे, इसका फार्मूला होता है टू जी आर होता है, ठीक है। और यहाँ पे जी क्या होता है तो नाइन पॉइंट एट वन होता है, और आर क्या होता है तो रेडियस ऑफ अर्थ होता है, ठीक है। तो इसको आप अगर एग्जैक्ट लेकर के कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो तिरसठ सौ अठहत्तर किलोमीटर होता है, ठीक है। ऐसे ही जनरली अप्रॉक्सी लिया जाता है, तो इसको कितना चौंसठ सौ किलोमीटर ले लिया जाता है, ठीक है। अब इस दोनों को जब कैलकुलेशन कीजिएगा तो आपके पास आ जाएगा इलेवन पॉइंट वन सिक्स। ये कभी कभी वन सिक्स नहीं दे करके डायरेक्ट इलेवन पॉइंट टू भी दे देता है किलोमीटर पर सेकेंड। देखिए आप कंफ्यूज मत कीजिएगा, इसको किलोमीटर पर सेकेंड में होता है, याद रखिए। कभी कभी गड़बड़ी में ना, जल्दी जल्दी में हड़बड़ी में थोड़ा गड़बड़ी हो जाता है, तो लोग इसमें मीटर मतलब यूनिट का ध्यान नहीं रखते और डायरेक्ट लगा देते। तो इस बात को आपको यूनिट का विशेष ध्यान रखना है, क्योंकि हर जगह ऐसा देखें हम कि जो भी ऑप्शन देता है उसमें दो को रहता है इलेवन पॉइंट टू, तो आपको ध्यान रखना है। देखिए यहाँ पे क्या कर रहा है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, तो देखिए इसमें जितना भी स्टेटमेंट है वो सभी के सभी करेक्ट है। चलिए हम एक बार थोड़ा सा आपको बता देते हैं। देखिए जो एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप होता है उसमें जो ऑब्जेक्ट होता है ना उसका जो लेंस होता है तो कैसा होता है, कन्वेक्स लेंस होता है। कन्वेक्स का मतलब उत्तल लेंस होता है, समझ गए। इसका फोकल लेंथ कैसा होता है तो लार्ज होता है, यहाँ पे लिखा हुआ है लार्ज। लेकिन जो आई पीस होता है ना वो भी होता है कैसा, तो वो भी कन्वेक्स लेंस का होता है, मतलब उत्तल लेंस का ही होता है, लेकिन उसका जो लेंथ होता है ना फोकल लेंथ वो कैसा होता है तो शॉर्ट होता है, छोटा होता है। तो इन बातों को आपको ध्यान रखना है। क्या होता है, जो ऑब्जेक्ट होता है इसका जो फोकल लेंथ होता है कितना होता है तो बड़ा होता है, लार्ज होता है। लेकिन जो आई पीस होता है, आई पीस होता है इसका फोकल लेंथ कैसा होता है तो ये स्मॉल होता है, मतलब एक ही को हम दिए ऊपर की तरफ, ठीक है, तो मतलब छोटा होता है, समझ गया। चलिए ये भी सही है, इसको भी आप देख लीजिए। चलिए हम तीन नंबर भी थोड़ा बता देते हैं। देखिए माइक्रोस्कोप क्या है कि माइक्रोस्कोप में क्या होता है कि जो ऑब्जेक्ट होता है और आई पीस होता है दोनों का क्या होता है ना कि कॉन्वेक्स लेंस का बना होता है, बात छोट मतलब ठीक है, ठीक है। लेकिन बात यहाँ पे क्या होता है, याद रखने वाली बात है कि इसका जो फोकल लेंथ होता है ना दोनों का शॉर्टे होता है, ठीक है। यहाँ पे माइक्रोस्कोपिक में हम क्या देखते हैं कि बहुत छोटे लेवल पे चीज़ों को चीज़ों को देखते हैं, समझ गया। तो इसमें दोनों का होता है क्या, जैसे कि ऑब्जेक्ट का भी फोकल लेंथ और आई पीस का भी फोकल लेंथ, दोनों का फोकल लेंथ कैसा होता है तो छोटा ही होता है इस केस में, ठीक है। क्या होता है, छोटा होता है, स्मॉल होता है तीन नंबर में, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं पचपन नंबर क्वेश्चन। देखिए पचपन नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि कॉनकेव मिरर, Will produce. तो कॉन्केव मिरर जो होता है क्या प्रोड्यूस करता है, तो देखिए कॉन्केव का हमेशा यूज हम इसीलिए करते हैं ताकि वो मैग्नीफाइड इमेज दे, यानी कि बड़ा इमेज दे, जितना बड़ा वो है ना एक्चुअली में उससे बड़ा इमेज दे, इसीलिए हम इसका कनकेव मिरर का यूज करते हैं। कनकेव मिरर का मतलब इसका होता है क्या, तो अवतल दर्पण होता है, हिंदी में इसको अवतल दर्पण बोलते हैं, ठीक है। और मैग्नीफाई का मतलब तो मैं बता ही दिया हूँ, बड़ा होता है, ठीक है। इसका इसीलिए हम सेविंग मिरर के रूप में यूज करते हैं इसको, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आगे आपका जो क्वेश्चन है ये छप्पन नंबर है, ठीक है। देखिए समझने का कोशिश कीजिए क्या करें कि select the not correct statement, ठीक है। तो आप बाकी इसमें क्या है कि करेक्ट है, तो एक नंबर करेक्ट है, दो नंबर करेक्ट है और तीन नंबर करेक्ट है। तो not correct है इसको हम क्या पढ़े, इसको छोड़ देते हैं, ठीक है। लेकिन जो करेक्ट है उसको हम पढ़ लेते हैं, लेकिन not correct में क्या दिया ये भी थोड़ा हम पढ़ लेते हैं। देखिए photographic film can use again and again, यानी कि फॉर्मिंग इमेज, नहीं ये गलत बात है, ठीक है। फोटोग्राफिक में ऐसा नहीं होता, ऐसा कहाँ होता है, तो रेटिना के केस में होता है। तो देखिए हम एक दो तीन तीनों पढ़ लेते हैं, तीनों से भी क्वेश्चन बन सकता है। देखिए रियल एंड इन्वर्टेड इमेज बनता है, कहाँ पे बनता है, तो रेटिना पर। रियल का मतलब क्या होगा कि वास्तविक, और इन्वर्टेड का मतलब उल्टा, वास्तविक और उल्टा इमेज बनता है कहाँ, रेटिना, जो हमारे आंख का रेटिना है उस पर, ठीक है। और कैमरा में भी कैसा इमेज बनता है, तो हमारे आंख के जैसा इमेज कैमरा में भी बनता है। कैसा, तो देखिए real and inverted image camera में भी बनता है, ठीक है। चलिए आगे देखिए रेटिना में कैसा बनता है। देखिए retina can be form again and again, मतलब बार बार वो इमेज को क्या करते रहता है, फॉर्म करते रहता है रेटिना जो होता है हमारे आंख में वो, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं। आगे जो आपका संतावन नंबर क्वेश्चन, संतावन नंबर क्वेश्चन क्या है कि सिलेक्ट द स्केलर क्वांटिटी। तो हम आपको स्केलर वेक्टर सब कुछ पढ़ा चुके हैं फिजिक्स में, अगर आप नहीं देखें तो पीछे वाले वीडियो भी देखते रहिए, समझ गए बातों को। तो देखिए स्केलर का मतलब होता है क्या कि अदिश राशि, अदिश राशि में क्या होता है कि सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, समझ गए बातों को। और वेक्टर मतलब सदिश राशि होता है, इसमें मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों होता है। तो यहाँ पे कौन हो जाएगा, करंट हो जाएगा, इसके पास खुद का डायरेक्शन नहीं होता है, ओनली मैग्नीट्यूड होता है। जबकि वेलोसिटी होगा, एक्सेलरेशन होगा, इसके पास मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों होता है। चलिए आगे देखते हैं अंठावन नंबर क्वेश्चन। अंठावन नंबर क्वेश्चन क्या है कि अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ, ठीक है, ओम्स लॉ क्या बोलता है, पहली बात किया कि we equal to में I R, इतना बात आपको पता है तो ओम्स लॉ का सारा कहानी खत्म हो जाएगा, ठीक है। कि if resistance is double then current क्या होगा, देखिए रेजिस्टेंस को डबल कर रहा है तो करंट क्या हो जाएगा, तो I is equal to आप यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि वी बटा में आर हो जाएगा। तो ये रेजिस्टेंस को अगर डबल कर देगा तो यहाँ पे देखिए I directly proportional to one by two हो जाएगा ना, तो क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। समझ गए बातों को, अगर इन चीज़ों को कॉन्स्टेंट कर दीजिएगा तो हाफे के प्रोपोर्शनल हो जाएगा ना। चलिए आगे देखिए, आगे आपका कौन सा क्वेश्चन है, तो उनसठ नंबर क्वेश्चन है। क्या कह रहा है देखिए, कह रहा है रेडियो सेट, मतलब रेडियो सेट जो है कितना, तो 80 वाट के है, ठीक है, और 20 आवर वो चलता है, ठीक है। तो हाउ मच इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम, तो देखिए सबसे पहले बात आपको यहाँ यूनिट पर अगर एक नज़र डालिएगा तो आपको क्या दिया, किलो वाट आवर। तो सबसे पहली बात अगर आप 80 को और 20 को अगर गुना कर लेते हैं तो आपके पास यूनिट क्या आ गया, वाट भी आ गया और आवर भी आ गया, दो आ गया। अब वो किलो लाना है आपको, तो यहाँ पे अगर आप किलो लगाइएगा, यहाँ पे आप लगा लीजिए किलो, ठीक है, तो किलो लगाइएगा तो क्या कीजिएगा, नीचे में एक हज़ार से भाग दे दीजिए, किलो लगा लीजिए, ठीक है, तो दो से दो कट जाएगा और इसके बाद सोलह हो जाएगा, तो सोलह को अगर दस से भाग दीजिए तो वन पॉइंट सिक्स बच जाएगा, समझ गए। तो ऑप्शन ए हो जाएगा, मतलब सेकेंडों में आंसर आपका आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। बस एक बार आप रिवीजन कर लीजिए अच्छे से।
आपका सारा काम अच्छा हो जाएगा। देखिए साठ नंबर क्वेश्चन क्या है, ए बल्ब इज रेटेड, एक बल्ब के ऊपर लिखा गया कितना वोल्टेज कितना लिखा गया, तो 200 वोल्ट लिखा गया। बल्ब खरीदते हुए तो देखते होइएगा ऐसा वोल्ट भी लिखा रहता है और पावर भी लिखा रहता है। उसके बाद इसके ऊपर जो वाट लिखा गया, तो वाट मतलब पावर, पावर लिखा गया कितना, तो 100 वाट। समझ गए बातों को। अब आगे क्या पूछ रहा है कि रेजिस्टेंस पूछ रहा है। आप क्या जानते हैं, पावर इजकल टू आप कितना जानते हैं, तो भी इंटू में आई जानते हैं, अगर नहीं जानते तो लिख लीजिए, ठीक है। और जो ओम्स लॉ हम आपको क्या बताएं कि V equal to में I R होता है। देखिए अब यहाँ पे है क्या, आई के फॉर्म में हमारे पास कुछ नहीं दिया, तो हम आई को चेंज कर लेंगे V के फॉर्म में, समझ गए। तो P equal to में हम क्या लिख लेंगे यहाँ पे कि V और ये वो आई के बदले क्या आ जाएगा, तो इंटू में क्या V बटा में आर आ जाएगा। तो P equal to कितना हो जाएगा, power equal to V square बटे में आर हो जाएगा। यही तो आर हमको निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे इस आर इक्वल टू में क्या हो जाएगा, तो देखिए यहाँ पे V का स्क्वायर मतलब 200 गुने में कितना, तो 200 बटे में P कितना दिया, पावर कितना दिया, तो 100। तो इसको आप कट कर दीजिए तो कितना आ जाएगा आपको, तो बीस बीस सही है 400 ओम आ जाएगा, ठीक है। रेजिस्टेंस आपका 400 ओम आ जाएगा। तो इन चीज़ों को आपको ये दोनों फार्मूला इसमें मेन है, इसको आप लिख लीजिए, ठीक है। कहीं भी लिख लीजिए कॉपी में, क्योंकि अभी आपको आसान लगते रहता है, लेकिन जब एग्जाम आ जाता है ना तब आपको लगता है यार क्या पढ़े थे क्या नहीं पढ़े थे। तो एक एक जगह अगर लिखते जाइएगा, जो हम बताते हैं इंपॉर्टेंट है उसको लिख लीजिए, तो अगर उसको लिख लीजिएगा तो आपको काम आएगा, ठीक है, कभी भी व्यर्थ नहीं जाएगा वो, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। देखिए कह रहा है कि ब्लैक वायर, वायर कनेक्टेड, जो केबल से कनेक्ट होता है ब्लैक वायर, तो इसका इलेक्ट्रिसिटी एप्लियंस में मतलब हम इसको क्या समझते हैं, जो ब्लैक वायर कनेक्ट होता है इसको हम किस रूप में देखते हैं, तो देखिए ये एक्चुअली न्यूट्रल होता है, इसका मतलब कोई भी विशेष बात नहीं होता, ये न्यूट्रल के लिए ब्लैक वायर को कनेक्ट किया जाता है। लेकिन आपसे ये भी पूछा जाता है कि लाइव वायर का कौन सा कलर होता है, तो लाइव जो वायर होता है ना इसका रेड कलर होता है। कैसा होता है, रेड, ये आपको याद रखना है। और जो अर्थ वायर होता है इसका होता है ग्रीन कलर होता है। समझ गया बातों को। तो ये आप यहाँ पे नोट करके, मतलब ये तीनों भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप थोड़ा सा लिख लीजिए, अगर लिखना चाहते हैं तो लिख लीजिए, ठीक है। चलिए देखते हैं बासठ नंबर क्वेश्चन क्या है। बासठ नंबर क्वेश्चन है आपका कि आपसे पूछ रहा है renewable source of energy. Renewable source of energy का मतलब होता है नवीकरणीय ऊर्जा, समझ रहे हैं, जिस ऊर्जा की वजह से कोई यानी कि बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन नहीं हो, प्रदूषण नहीं हो, ठीक है। और हमेशा वो मतलब जैसे क्या होता है ना कि वो एकदम मतलब थोड़ा सा कॉस्ट इफेक्टिव भी होता है, और उसके बाद क्या होता है कि ये हमारे इन्वायरमेंट के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है कुल मिला करके, समझ गए बातों को। इस ऊर्जा का यूज करने से हमारे जो इन्वायरमेंट का जो पॉल्यूशन है वो हमेशा कम ही होते रहता है, बढ़ता नहीं है, ठीक है। तो ये कौन सा एनर्जी होगा, तो विंड एनर्जी हो जाएगा, ठीक है। और विंड एनर्जी में सबसे अग्रणीय राज्य कौन सा है ये आपको बताना है कि विंड एनर्जी सबसे ज़्यादा जो है हवा से जो एनर्जी प्रोड्यूस किया जाता है वो सबसे ज़्यादा कौन राज्य में किया जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है। और मैं ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा हूँ, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। आज अभी तक एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा हूँ मैं, ठीक है। अब यहाँ पे कोयला हो गया, नेचुरल गैस हो गया और पेट्रोलियम हो गया, तो ये सब कैसा एनर्जी है, तो नॉन रिने, रिन्यूएबल एनर्जी है, समझ रहे हैं। नॉन रिन्यूएबल का मतलब समझ रहे हैं ना कि जैसे जो अनवीकरणीय ऊर्जा होगा ये हो जाएगा, समझ रहे हैं बातों को हिंदी में और इंग्लिश दोनों में मैं बता दे रहा हूँ। चलिए आगे देखिए, देखिए बासठ नंबर क्वेश्चन के लिए रिपीट होगा ये दोनों, ठीक है, तो इसको हम छोड़ देते हैं। चलिए तिरसठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्या है तिरसठ नंबर, ये कह रहा है कि मोलिकुलर वेट। देखिए मोलिकुलर वेट के लिए आपको सब कुछ थोड़ा बहुत पीरियोडिक टेबल याद रखना चाहिए। किसका मोलिकुलर, तो ग्लूकोज का पूछ रहा है। ग्लूकोज का फार्मूला क्या होता है, तो सी सिक्स, फार्मूला मैं पहले सही से लिख देता हूँ, देख लीजिए सी सिक्स एच ट्वेल्व और ओ सिक्स होता है, ठीक है। तो आप इसका जो मतलब कार्बन का आप एटॉमिक जो नंबर है वो जानते हैं, एटॉमिक नंबर या परमाणु संख्या हिंदी में, तो अगर जानते हैं तो आपका काम चल जाएगा। तो कितना होता है इसका, तो मोलिकुलर वेट पूछ रहा था, इसका जो मतलब एटॉमिक मास जो होता है तो कितना होता है बारह, तो बारह गुने कितना हो जाएगा छः, मतलब एक के लिए बारह होता है तो छः के लिए कितना हो जाएगा, तो बारह गुने छः, प्लस में हाइड्रोजन का कितना होता है वन गुने में ट्वेल्व, और प्लस में ऑक्सीजन का कितना होता है तो इसका एटॉमिक नंबर होता है आठ, लेकिन एटॉमिक मास कितना होता है तो इसका सोलह होता है, तो सोलह गुने में कितना हो जाएगा तो छः। जब इस सबको आप जोड़िएगा तो आपको कितना आ जाएगा एक सौ अस्सी आ जाएगा। समझ गए बातों को, तो यही हो गया इसका क्या मोलिकुलर मास हो गया। समझ गए चीज़ों को, ये बार बार निकालने के लिए पूछता है। तो आप इसका मतलब ग्लूकोज का, शुगर का और वाटर का, कार्बन डाइऑक्साइड का, इस सबको आप याद रखिए, सबका सेम तरीके से निकलता है। एक झलक आप पीरियडिक टेबल के ऊपर मारिए, पीरियडिक टेबल एक अपने पास रखिए, ठीक है, और एक झलक मारते रहिएगा ना तो आपको काफ़ी कुछ याद होते चल जाएगा आपको, ठीक है। चलिए आगे देखिए चौंसठ नंबर क्वेश्चन क्या है, कह रहा है कि एक लाइट ईयर इक्वल टू कितना होता है, तो nine point four six into ten to the power twelve kilometre. यहाँ कभी कभी खेल खेल देता है आपके साथ, क्या खेल खेल देता है कि यहाँ किलोमीटर हटा देता है, तुरंत मीटर में कर देता है, ten to the power fifteen दे देता है। तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखिएगा थोड़ा गौर से, ठीक है। अभी आसान लगता है लेकिन अभी अगर केयर नहीं कीजिएगा तो बाद में यही चीज़ भारी हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, सुपर कंडक्टिविटी का खोज किसने किया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप याद रखिए, ठीक है। तो कैम्बरलिन, कैम्बरलिन वंश ने सुपर कंडक्टिविटी का खोज किया था, ठीक है। इसका नाम डायरेक्ट आप याद रखिएगा, ऐसे एक दो बार देखे रहिएगा ना तो आपको एग्जैक्ट याद नहीं भी रहेगा तभी भी आपका काम चल जाएगा, वहाँ पे ऑप्शन देखते ही आपको पता चल जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे प्रोटो स्टार क्या होता है, देखिए प्रोटो स्टार क्या होता है ये आपको याद रखना है। देखिए प्रोटो स्टार क्या होता है, does not emit light and have very low temperature. जब देखिए किसी भी ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर जो होता है ना बहुत ज़्यादा कम हो जाता है, माइनस में टेम्परेचर हो जाता है ना, तो ये क्या करता है किसी भी लाइट को इमिट नहीं करता है। जब इसका टेम्परेचर जो है ना बहुत ज़्यादा गिर जाता है डिग्री सेल्सियस में, तो ये किसी भी लाइट को इमिट नहीं करता है। तो ये क्या, मतलब क्या होता है, प्रोटो स्टार होता है, समझ गया। चलिए आगे देखिए, आगे है आपका सड़सठ नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, देखिए कह रहा है एन इनफाइनाइट डेंस ऑब्जेक्ट, ठीक है, infinite dense object with a strong gravitational field, ठीक है, लाइट यानी कि लाइट can not escape. देखिए मतलब एक ऐसा जगह है जिसका ग्रेविटेशनल फील्ड इतना ज़्यादा है, ग्रेविटेशनल फील्ड जो है वो इतना ज़्यादा है ना डेंसिटी कि वहाँ से लाइट भी अगर अंदर जाता है ना, अगर लाइट भी अंदर जाता है तो वो बाहर नहीं निकलता निकल पाता है। वो कौन सा जगह है, तो ब्लैक होल है वो जगह, ठीक है। ब्लैक होल का खोज किसने किया था आपको याद है? अगर याद है तो बताइए तो कमेंट बॉक्स में थोड़ा क्या है। चलिए देखते हैं आपका अड़सठ नंबर क्वेश्चन आगे क्या है। देखिए क्या कर रहा है, a seeming neutrons neutron star emit radio wave and call, उसको क्या बोलते हैं हम, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं इसको, तो इसको हम बोलते हैं पल्सर स्टार बोलते हैं इसको, ठीक है। तो ये सब क्वेश्चन एक्चुअली है तो ज्योग्राफी का, लेकिन फिजिक्स में भी आता है, दोनों जगह आता है, तो इसको आपको याद रखना है, ठीक है। उनहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है कि who propose the big bang theory, मतलब किसके द्वारा बिग बैंग थ्योरी दिया गया था, जो ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स वहीं से हुआ था, ठीक है। तो ये एडविन हबल के द्वारा ये थ्योरी दिया गया था, प्रपोज किया गया था। तो ये क्वेश्चन आपको याद रखना है। पिछले बार ये क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम में, बिहार एस I का पेपर हुआ था उसमें मैं देखा था, इसको पूछा गया था। चलिए आगे देखिए आपको सत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, ये कह रहा है when when the card flicked with a finger the coin is placed, the coin is placed over it fall in the glass. कहने का मतलब क्या है, क्वेश्चन को समझिए आप ठेठी भाषा में। देखिए इस ग्लास है सपोज कीजिए, इसके ऊपर पानी, इसमें के अंदर पानी या कुछ भी है कोई मैटर नहीं, इसके ऊपर एक कार्ड रखा हुआ है सपोज कीजिए, ठीक है, और इसके ऊपर एक क्वाइन रखा हुआ है, समझ गए। इस क्वाइन को मतलब क्या कर रहा है कि जब हम इस कार्ड को खींच लेते हैं इधर की तरफ तो एक क्वाइन नीचे गिर जाता है, क्यों, तो रेस्ट ऑफ इनर्शिया के वजह से गिर जाता है नीचे, समझ गए। तो क्वेश्चन को समझ लीजिए एक बार, कैसा भी लैंग्वेज घुमाएगा आपसे बन जाएगा। चलिए आगे देखिए, आगे आपका क्या है, तो इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है। देखिए क्या कर रहा है, कह रहा है कि टू रड यानी कि दो गो आयरन रड है, ठीक है, एगो तो ए है और एगो बी है, यहाँ पे लिख लीजिए आप, एगो ए है एगो बी है, समझ गया। देखिए कह रहा है एक का लेंथ एक मीटर और दूसरा का लेंथ कितना दो मीटर है, हीटेड किया जा रहा है कितना से, तो तीस डिग्री सेल्सियस से लेकर के और अस्सी डिग्री सेल्सियस तक हीट किया जा रहा है। तो इसको पूछ रहा है क्या कि लेंथ में जो इसका इंक्रीमेंट होगा उसका रेशियो पूछ रहा है। तो यहाँ पे क्या, तो thermal thermal expansion, thermal expansion में जब होता है क्या, जब ये टेम्परेचर बढ़ता है तो किसी भी मेटल के अंदर थर्मल एक्सपेंशन होता है, तो वहाँ पे जो चेंज ऑफ लेंथ होता है उसके लिए फार्मूला क्या होता है, डेल एल के लिए क्या होता है, एल अल्फा डेल टी होता है। डेल टी, एल का मतलब क्या हो गया, जो ओरिजिनल लेंथ था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अल्फा का मतलब क्या हो गया कि ये जो मतलब जो भी मेटल होता है उसका प्रॉपर्टी होता है, तो मोटर मेटल दोनों सेम है तो प्रॉपर्टी सेम है, कोई मतलब यहाँ रह नहीं गया, कट जाएगा, ठीक है। उसके बाद डेल टी क्या होता है, टेम्परेचर डिफरेंस। अब दोनों का टेम्परेचर डिफरेंस भी सेम है क्योंकि क्या कर रहा है, तीस से अस्सी लेके जा रहा है। तो यहाँ पे देख लीजिए, अगर हम ए के लिए निकालेंगे डेल एल ए के लिए, ठीक है, बटे में कितना है, तो डेल एल बी के लिए, तो एल यहाँ पे क्या देखेंगे कि एल कितना है, तो एक मीटर है, अल्फा क्या है, तो दोनों में सेम ही होगा तो कट जाएगा, यहाँ पे अल्फा डेल टी लिख देते हैं, ठीक है। यहाँ दूसरे बी के लिए देखिए दो मीटर है और अल्फा डेल टी लिख देते हैं, तो ये डेल टी कट जाएगा दोनों से और अल्फा भी कट जाएगा, तो कितना बच गया आपका, तो वन रेशियो टू बच गया, ठीक है। तो इस रेशियो में ये आगे भी बढ़ जाएगा, तो मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके हुआ, लेंथ के हुआ। चलिए तो ऑप्शन कौन हो जाएगा, एक हो जाएगा, समझ गया। चलिए आगे देखते हैं, आगे आपका कौन सा क्वेश्चन है, बहत्तर नंबर। देखिए बहत्तर नंबर क्या कह रहा है, the unit of latent heat. तो लेटेंट हीट का यूनिट क्या होता है, ठीक है। देखिए लेटेंट हीट का जब भी आपसे पूछे ना तो पर यूनिट मास होता है, इतना बात आपको ध्यान रखना ना लेटेंट हीट में, तो आपका काम चल जाए। तो कैलोरी पर ग्राम होता है, पर यूनिट मास आपको ध्यान रखना है कि लेटेंट हीट में होता ही होता है, तो आपको इतना से भी काम चल जाएगा। देखिए तिहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है कि which of the following not a part of external combustion engine. तो देखिए स्पार्क प्लग किसमें होता है, इंटरनल कंबसन इंजन। एक्सटर्नल का मतलब समझते हैं ना, जिसमें हम सब कुछ बाहर से देते हैं, जैसे कि उसमें बॉयलर होता है, स्टीम जनरेटर होता है, जैसे पहले का रेल इंजन सब देखे होइएगा ना जो कोयला पे चलता था, वो सब एक्सटर्नल कंबसन इंजन था, ठीक है। तो स्पार्क प्लग किसमें होता है, मतलब जैसे कि आप देखते हैं अभी जितना भी इंजन मोटरसाइकिल ये सब चलता है तो इसमें क्या होता है, स्पार्क प्लग होता है, क्योंकि इंटरनल कंबसन में इंजन ये चीज़ें होता है। लेकिन आपको यहाँ एक्सटर्नल पूछ रहा है तो उसमें क्या सिलेंडर पिस्टन, देखिए सिलेंडर अगर होगा तो पिस्टन तो होगा ही, आप कॉमन सेंस भी यहाँ लगा के ऑप्शन छाट सकते हैं। अगर सिलेंडर होगा तो वहाँ पिस्टन होगा ही, जब सिलेंडर है और पिस्टन नहीं रहेगा तो काम तो कोई होगा ही नहीं, तो सिलेंडर पिस्टन तो होगा ही भाई ऑप्शन में। और बॉयलर तो होगा, बॉयलर किसमें, इंटरनल कंबसन इंजन में बॉयलर थोड़ी लगाते हैं, मोटरसाइकिल चलाते हैं तो उस पर क्या बॉयलर लेकर के घूम रहे हैं स्टीम जनरेट करने के लिए, नहीं ना। तो समझ लिए, ऐसे क्वेश्चन को आप क्या कर सकते हैं कि थोड़ा सोच विचार के भी हटा सकते हैं ऑप्शन को। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या है, चौहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है which one of the following is a most suitable for the electromagnet. तो इलेक्ट्रोमैग्नेट के लिए सूटेबल कौन है, तो सॉफ्ट आयरन जो होता है सबसे ज़्यादा सूटेबल होता है इलेक्ट्रोमैग्नेट के लिए। चलिए देखिए यहाँ पे आपको पूछा है पचहत्तर नंबर क्वेश्चन में, सीधा सीधा बात को समझिए। देखिए यहाँ पे जो एस्केप वेलोसिटी पूछा हुआ है आपसे, ये फार्मूला और इसका निकालने का वैल्यू हम आपको सब पीछे ही बता चुके हैं। तो यहाँ आप क्या बताया हम आपको, है ना, यहाँ पे टू जो है क्या है, तो मतलब इसका जो ग्रेविटी होता है ये और ये रेडियस ऑफ अर्थ है। समझ गए बातों को। चलिए आगे देखते हैं। आगे छिहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है, छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स रिप्रेजेंट, तो किसको रिप्रेजेंट करता है, तो एनर्जी पर यूनिट चार्ज को रिप्रेजेंट करता है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। समझ गया। चलिए आगे देखते हैं। देखिए यहाँ सतहत्तर में पूछा है कि एक मीटर सेंटीमीटर में क्या होता है। भाई ये क्वेश्चन बहुत हार्ड है, मैं नहीं बताऊंगा, आपको खुद ही आता है, ठीक है। चलिए आगे देखिए अठहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है, who invented the electron microscope. तो ये, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको देख लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप को किसके द्वारा इन्वेंट किया गया था, तो क्लोन एंड रुस्का के द्वारा। ये क्वेश्चन एक्चुअली रिपीट भी हो रहा है, कल के वीडियो में भी आया था, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फिर इसलिए मैं यहाँ पे भी बता दिया हूँ। चलिए आगे देखिए सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, कह रहा है which one of the following variety of glass use in making laboratory apparatus. देखिए जैसे कि आप लेबोरेटरी में केमिस्ट्री लैब में गए हुए तो देखिए होगा छोटा छोटा क्या ग्लास रखा जाता है, इसमें आप सब कुछ मतलब यूरिन मतलब जैसे कि आप चीज़ें को इसमें अमोनिया मतलब सब कुछ को आप डाल करके क्या करते हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं ना, लिक्विड डालते हैं फिर पाउडर डालते हैं, सर जैसे जैसे कहते हैं मिल इसमें डाल करके और क्या करते हैं ऐसे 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 घुमाते रहते हैं। तो वो कौन से मतलब ये जो बना होता है ना, ये किस ग्लास का बना होता है, तो पायरेक्स ग्लास का ये चीज़ें बना होता है। समझ गए बातों को। इसमें डंटा होता है ये भी और ये भी, ये किस लिए पायरेक्स का बना होता है, क्योंकि ये चीज़ें जो होता है ना रिएक्टिव बहुत कम होता है, समझ गए बातों को। और इसमें रिएक्शन का ही काम होता है, अगर ये चीज़ें रिएक्शन करने लगेगा तो फिर काम मामला गड़बड़ हो जाएगा, इसीलिए यहाँ पे रिएक्टिव मटेरियल का यूज नहीं किया जाता है, तो पायरेक्स ग्लास का यूज किया जाता है। चलिए आगे देखिए अस्सी नंबर क्वेश्चन क्या है कि which colour is suitable for washing of photographic film dark room. तो ये कौन सा कलर सूटेबल होता है, तो रेड कलर इसके लिए सूटेबल होता है, ठीक है। देखिए जीरो का डिस्कवर किसके द्वारा किया गया था, ठीक है, तो आर्यभट्ट के द्वारा किसका, तो जीरो का डिस्कवर किया गया था। ये क्वेश्चन आपको आ भी रहा होगा जहाँ तक मैं उम्मीद करता हूँ। देखिए बेरासी नंबर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसमें काफ़ी लोग फंसते भी है। देखिए लैक्टोमीटर एपरेटस इज यूज, तो यहाँ पे जब ये देखते हैं लोग यानी कि प्यूरिटी ऑफ मिल्क तुरंत इसको मार के निकल जाते हैं। नहीं भैया आपको ध्यान देना है, अगर ऑप्शन नंबर जो चार है ना, अगर ये नहीं रहे ऑप्शन में तब तीन लगाना है। क्या यहाँ पे क्या बोला है कि density and purity of milk, सही बात है। देखिए क्योंकि लैक्टोमीटर जो काम करता है वो डेंसिटी के आधार पर ही काम करता है, समझे। जब आप उसको दूध में जो डुबाते हैं तो मिल्क का जो प्यूरिटी चेक करके जो बताता है तो ये डेंसिटी के आधार पर ही बताता है, वो टेस्ट करके थोड़ी देखता है जीभ पर कि कैसा है, ठीक है, तो वो डेंसिटी के आधार पर ही बताता है। अगर ये ना रहे ऑप्शन में डेंसिटी वाला तब आपको प्यूरिटी ऑफ मिल्क में लगा लेना है, तब सही हो जाएगा। समझ गए बातों को। चलिए आगे देखते हैं। आगे आपका मतलब तिरासी नंबर क्वेश्चन देखिए क्या करें, which of the following coolant is commonly use in nuclear reactor. तो न्यूक्लियर रिएक्टर में कौन सा कूलेंट यूज करते हैं, तो लिक्विड सोडियम और हेवी वाटर का यूज करते हैं, ठीक है। चलिए चौरासी नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है, चौरासी नंबर क्वेश्चन है कि निपर यानी कि निपर मैग यानी कि मैग जो है ये क्या है, मतलब कौन सा एलॉय है। तो देखिए ये सब एलॉय है, तो इसका डायरेक्ट आपको नाम ही याद रखना पड़ेगा, इसमें समझाने का कुछ है नहीं। तो देखिए ये एलॉय जो बना होता है आयरन निकल, आयरन निकल एल्युमिनियम और टाइटेनियम से मिलकर के बना होता है। एक नज़र इसको देख लीजिए। देखिए आपके अगर लूसेंट बुक है ना तो उसमें एलॉय वाला पेज पे चले जाइएगा, वहाँ दस पंद्रह एलॉय दिया गया है, ठीक है। इसको आप एक झलक अच्छे से मार लीजिएगा, मोबाइल में फोटो खींच लीजिएगा, आपको एक बार में याद नहीं होगा, मैं बता रहा हूँ। मोबाइल में फोटो मार लीजिएगा, ठीक है। और जब सोने उने जाइएगा किसी भी टाइम आपको लगेगा खाली है, एक झलक उसको देख लीजिएगा। आप एक झलक देखते रहिएगा ना, दस बार जिस चीज़ों को आप एक झलक देख लीजिएगा ना, आपके ऑप्शन में आएगा तो आप ऐसे ही छांट के निकाल दीजिएगा, समझ गए बातों को, तो आपको याद हो जाएगा। फाइनली आपका मोटिव क्या है ये सब करने का, कि आपका सिलेक्शन हो, आपके एग्जाम में अच्छा नंबर आए। और उस सब के लिए बेस्ट तरीका ये है कि जिन चीज़ों में आपको डिफिकल्टी होता है, याद नहीं होता है, उनको आप बार बार देखने का कोशिश कीजिए। यही सबसे बेस्ट तरीका है कि आप उसको बार बार देख करके याद रख सकते हैं, ठीक है। अगर एक बार आप दो घंटा बैठ के उसको रटियो लीजिएगा ना तो भूल जाइएगा, लेकिन अगर बार बार आप देखते रहते हैं उसको, जैसे कि दो दिन एक दिन पर हर, मतलब जैसे कि आप सपोज कीजिए आपका परीक्षा में अभी छः महीना बाकी है, ठीक है, मतलब सपोज कीजिए छः महीना तो नहीं, तीन महीना अभी लगभग है, दो महीना तीन महीना, तो इतने दिन के आपके अंदर अगर आप चार दिन के अंतराल में भी देखिएगा तो कितना बार देख लीजिएगा। देखिए तो कुछ ऐसे कलेक्ट टॉपिक होता है जिसको आप सोते जा, जिस समय आप सोते जाते हैं ना, उस समय आपके हाथ में मोबाइल भी रहता है, आप उसको तुरंत चटाक दिए उठा करके चार बार देख लीजिए, क्योंकि आप इधर उधर के चीज़ तो देख के सोते ही हैं, तो क्या फायदा उसे, समझ रहे हैं। जब तक आपका सिलेक्शन नहीं होता तब तक आप इसको देख करके सोइए, समझ गए चीज़ों को, तो आपकी, ताकि आपका एटीट्यूड जो है ना ये पॉजिटिव बना रहेगा, समझ गए। चलिए देखते हैं आगे पचासी नंबर क्वेश्चन देखिए, अकॉर्डिंग टू यानी कि जो फ्लेमिंग का जो लेफ्ट हैंड रूल था वो क्या बताता था, जो इसमें जो इसका खास करके पूछा जा रहा है कि इसमें कि फोर फिंगर मतलब क्या शो करता था, तो डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड को शो करता था, समझ गए बातों को, इतना आपको याद रखना है। और जो ये मतलब करंट शो करता था किसके द्वारा, तो जो सेंट्रल, जो सेंट्रल फिंगर, फिंगर जो होता था ना इसके द्वारा डायरेक्शन ऑफ करंट शो करता था, ठीक है। और जो थंब होता था उसके द्वारा ये क्या, तो ऑप्शन तीन जो है ये शो करता था, direction of force acting on the conductor, ये चीज़ें मतलब थंब के द्वारा शो करता था, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं छियासी नंबर क्वेश्चन। देखिए छियासी नंबर क्वेश्चन क्या है, इसको आप ध्यान से देखिए, क्या कर रहा है कि द पावर ऑफ मतलब कॉन्वेक्स लेंस, तो देखिए कॉन्वेक्स लेंस का पावर कैसा होता है, तो पॉजिटिव पावर होता है इसका, ठीक है। और पावर हम निकालते हैं कैसे, तो वन बाई एफ करके, फिर एफ क्या होता है, तो फोकल लेंथ होता है। इसका यूनिट हम किसमें मापते हैं, पावर का जो लेंथ होता है उसका तो हम डायोप्टर में मापते हैं, ये सब क्वेश्चन पूछा जाता है। और नेगेटिव किसका होता है, तो कॉन्वेक्स सॉरी कॉनकेव का, कॉनकेव का नेगेटिव होता है। और कॉनकेव को हिंदी में क्या बोलते हैं, तो अवतल बोलते हैं, और कॉन्वेक्स को क्या बोलते हैं, तो उत्तल बोलते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, आगे आपका क्वेश्चन नंबर कौन है, तो सतासी है। देखिए क्या कह रहा है कि ये blue colour object appear in red, तो देखिए ब्लू कलर जो है मतलब रेड लाइट में कैसा, रेड लाइट है, ब्लू कलर है पहले आपके पास, रेड लाइट से अगर इसको हम देखें तो कैसा ब्लैक दिखेगा। हम एक कंसेप्ट आपको यहाँ पे देते हैं, ध्यान रखिए। देखिए जो भी कलर है ना, सपोज कीजिए कि ये ब्लू कलर है, ठीक है, तो हम ब्लू लाइट में देखते हैं तो कैसा दिखता है, ब्लू दिखता है। और ब्लू कलर के और किस में, तो व्हाइट लाइट में देखेंगे तो कैसा दिखेगा, ब्लू दिखेगा, ठीक है। बाकी किसी में देखेंगे तो कैसा दिखेगा, ब्लैक ही दिखेगा। जो कलर है हम अगर उसी लाइट में देखेंगे तो हमको वही दिखाई देगा, और उस कलर को हम व्हाइट लाइट में देखेंगे तो वही दिखाई देगा।
बाकी अगर किसी भी लाइट में हम अलग लाइट चेंज कर लेते अलग कलर के ऊपर, तो वहाँ पे क्या होगा ना, व्हाइट को छोड़ करके अलग अलग कलर है और अलग कलर का लाइट हम यूज कर लेते हैं तो हमें सब में ब्लैक दिखेगा। समझ गए बातों को। सपोज कीजिए हमारे पास यहाँ रेड कलर होता, ठीक है, अगर हम इसको रेड लाइट में देखते तो कैसा दिखता, तो रेड दिखता, समझ गए। अब रेड कलर है, हम व्हाइट लाइट में देख रहे हैं तो कैसा दिख रहा है, फिर भी रेड दिख रहा है, समझ गए। अब रेड कलर ये दोनों तो सेम हो गया, हम ये दोनों बता दिए। अब देखिए अब रेड कलर है, हम ब्लू लाइट में देखेंगे तो कैसा दिखेगा, ब्लैक दिखेगा, ब्लैक दिखेगा। ये ब्लू था और ये ब्लैक दिखेगा, समझ गए बातों को। अब इसके तो इसी तरह से अगर दूसरा कलर का हम लाइट डालेंगे ना व्हाइट छोड़ करके, तो सीधे हमें ब्लैक ही रिजल्ट देगा। तो हमें इन चीज़ों को याद रखना है, समझ गए। चलिए हम आगे देखते हैं। आगे आपका कौन क्वेश्चन है, तो अठासी नंबर क्वेश्चन है, मतलब कह रहा है कौन सा स्टेटमेंट है करेक्ट नहीं है, समझ गए बातों को। तो देखिए इसमें जो ये है करेक्ट नहीं है, कह रहा है कि रेड कलर और ब्लू कलर को जब हम मिलाएंगे तो क्या हमें सियान मिलेगा, तो नहीं मिलेगा भैया, ये नहीं मिलेगा। हम आपको कल बताए थे, एक सेकंड आप देख लीजिए इसको, आपको बेनिफिट हो जाएगा। देखिए हम आपको क्या बताते हैं, प्राइमरी कलर कौन होता है, तो ब्लू होता है, ठीक है, ग्रीन होता है, और कौन होता है, रेड होता है। और सेकेंडरी कलर कौन होता है, तो सियान होता है, मैगजेंडा होता है, और कौन सा होता है, तो येलो होता है, समझ गया। जब हम इस दोनों कलर को मिलाएंगे तो हमें ये मिलेगा, इस दोनों को जब हम मिलाएंगे, आप ध्यान से देखिए हम माउस जहाँ चला रहे थे ये मिलेगा, अगर इस दोनों कलर को मिलाएंगे तो ये मिलेगा। तो हमें सियान मिलने के लिए किसको किसको मिलाना चाहिए पड़ेगा, तो ग्रीन और ब्लू को मिलाना पड़ेगा। जबकि क्या बोला है कि रेड और ब्लू को, अगर हम रेड और ब्लू को मिलाएंगे तो क्या मिल जाएगा, मैगजेंडा मिल जाएगा, समझ गया बातों को। तो ये बात आपको ध्यान रखना है यहाँ से, ठीक है। तो चलिए बाकी ऑप्शन जो दिया गया है आप इन चीज़ों से समझ भी लिए होगा। देखिए यहाँ पे दिया है क्या, ऐसा यूनिट ऑफ पावर क्या होता है, डायोप्टर, हम आपको बता चुके हैं पीछे ही, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हम एक्चुअली आपको डिस्कस कर ही चुके हैं। चलिए आगे देखते हैं। आगे देखिए, आगे जो आपका क्वेश्चन है ये कौन, तो एट्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, ठीक है। एटी नाइन क्या कर रहा है कि which one of the following is a final image format compound microscope. तो देखिए कंपाउंड माइक्रोस्कोप के द्वारा जो इमेज फॉर्मेट होता है वो कैसा होता है, तो मतलब वर्चुअल और इन्वर्टेड होता है। मतलब सबसे पहली बात क्या होता है कि ये इमेजिनरी होता है, ठीक है, वास्तविक नहीं होता है, और उल्टा भी होता है, समझ गया। तो ये होता है कंपाउंड माइक्रोस्कोप के द्वारा। चलिए आगे देखते हैं। आगे आपका है नब्बे नंबर क्वेश्चन। देखिए नब्बे नंबर क्या कर रहा है कि फिलामेंट ऑफ बल्ब, जो बल्ब का फिलामेंट होता है कैसा तो बना होता है, टंगस्टन का मतलब होता है, ठीक है। क्यों टंगस्टन का हम लेते हैं, क्योंकि इसका मेल्टिंग पॉइंट जो होता है ना बहुत ज़्यादा हाई होता है, लगभग लगभग चौंतीस सौ चौंतीस सौ डिग्री सेल्सियस होता है, समझ के बात। इसके आसपास भी दिया रहेगा तो आपको टिक लगा लेना है, क्योंकि एग्जैक्ट इसका वैल्यू अगर सर्च कीजिएगा ना तो थोड़ा सा आगे पीछे दिखाता है, कहीं आपको सारे मतलब चौंतीस सौ से थोड़ा ऊपर दिखा देगा, कहीं थोड़ा नीचे दिखा देगा, समझ गए। चलिए आगे देखिए, हम आपको एक एवरेज रेंज क्यों बताते हैं, क्योंकि आप लोग करते क्या हैं, अगर एग्जैक्ट बता देते हैं ना कोई भी चीज़ तो एक बार नेट पे सर्च कर लेते हैं और अलग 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 जगह पे अलग अलग चीज़ आपको दिखा देता है, फिर आप बोलते हैं कि सर ऐसे नहीं है ऐसे है, ठीक है। तो इसीलिए हम आपको कोशिश करते हैं कि हम आपको एग्जैक्ट बता दें। कल हम एक क्वेश्चन बताए थे आपको, जो शाम का टेस्ट हुआ था इकोनॉमी एंड मार्केटिंग का, हम उसमें मतलब इन्फ्लेशन के बारे में बता करके हम आपको पूरा डिटेल बताए थे कि क्या होता है, उसमें डिमांड बढ़ जाता है, सप्लाई कम हो जाता है, इसकी वजह से सब कुछ होता है, ठीक है। और उसमें एक ऑप्शन ये भी था कि सप्लाई मनी सप्लाई बढ़ जाता है, तो हम वहाँ पे आपको बताए थे कि क्या होगा जब ये ऑप्शन नहीं रहेगा तब हम सिर्फ मनी सप्लाई पे ध्यान देंगे। अगर ये ऑप्शन है कि मनी सप्लाई की वजह से मनी सप्लाई मार्केट में बढ़ गया, उसके वजह से क्या हुआ कि प्रोडक्शन मतलब ऐसा महसूस हुआ कि प्रोडक्शन कम गया। तो ये अगर पूरा डिटेल ऑप्शन दिया है तो हम ये टिक लगाएंगे, ठीक है। फिर भी एक लोग पूछे थे कि सर ऐसे कैसे होगा, मतलब दो ऑप्शन क्यों नहीं होगा, तो फिर भी हम उनको रिप्लाई किए, ठीक है। तो अगर आपको भी मन में कोई डाउट होता है तो जरूर कमेंट कीजिए, हम कोशिश करते हैं कि सबका कमेंट का रिप्लाई करने का, लेकिन जहाँ तक अच्छा होता है मैं कर पाता हूँ। चलिए आगे देखते हैं, नब्बे नंबर क्वेश्चन क्या है। देखिए द मेन कंपोनेंट व्हिच यानी कि चार्ज यानी कि चेंज द सी, ठीक है, यानी कि main component which change the AC generator into DC, AC से डीसी में जो जनरेटर को चेंज करते हैं उसको हम क्या बोलते थे, स्प्लिट रिंग कोम्यूटेटर बोलते हैं। समझ गए बातों को, तो इसको आपको याद रखना है। चलिए आगे देखते हैं, आगे आपका बिरानवे नंबर क्वेश्चन है। देखिए बिरानवे नंबर क्वेश्चन क्या है कि in a dry cell positive rod जो होता है किसका बना होता है, तो ये ग्रेफाइट का बना होता है। समझ गया, इनको आपको डायरेक्ट ये सब क्वेश्चन आपको याद ही रखना पड़ेगा, इसका कोई मतलब जैसे कि समझने वाला इसमें कोई बात है नहीं। मान लीजिए ड्राई सेल है, इसमें ड्राई सेल है, इसमें लगा हुआ ग्रेफाइट का रड, तो मतलब लगा हुआ है, हम थोड़ी उसमें लोहा का लगाएंगे जो समझाएंगे आपको, समझ गया। चलिए आगे देखते हैं, आगे देखिए आगे आपका क्वेश्चन है तिरानवे नंबर, क्या कर रहा है कि हु यानी कि who of the following related to physics scientist and space. देखिए तो आपको यहाँ पे देखते ही पता चल गया स्टीफन हॉकिंस, इनके द्वारा एगो बुक लिखा गया जो काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, यानी कि ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ टाइम इनके द्वारा ही लिखा गया, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है, कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है, ठीक है। देखिए चौरानवे नंबर क्वेश्चन देखिए क्या करा है कि national technology day, national technology day कब मनाया जाता है, तो ये ग्यारह मई को मनाया जाता है। समझ गए बातों को। चलिए देखिए पंचानवे नंबर क्वेश्चन क्या करा है कि two plane mirror are kept ninety degree, ठीक है, तो उसमें कितना इमेज फॉर्मेट होगा, तो देखिए दो प्लेन मिरर है, हम इसमें नाइन्टी डिग्री का एंगल बना दिए, पहला नंबर तो ये है, ठीक है, और दूसरा नंबर ये है, तो इसमें कितना इमेज बनेगा, तो देखिए इसके लिए जो फॉर्मूला होता है यानी कि नंबर ऑफ इमेज, इमेज तो क्या होता है कि यानी कि तीन सौ साठ बटा में कितना, तो थीटा और माइनस में कितना वन, तो थीटा आपको कितना दिया नब्बे डिग्री दिया है, तो कितना हो जाएगा तीन सौ साठ बटा में कितना, तो नब्बे माइनस वन, तो कितना हो जाएगा चार माइनस में वन, तो कितना तीन हो जाएगा। समझ गया, तो ये ऑप्शन कौन हो जाएगा दो हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट आपका कौन है, तो चौरानवे नंबर, सॉरी छियानवे नंबर क्वेश्चन है, ठीक है। छियानवे नंबर क्वेश्चन क्या है, a device that measure the intensity of electromagnetic radiation. तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के द्वारा जो मेजर किया जाता है, कौन से डिवाइस के द्वारा ये मेजर किया जाता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन, तो ये एक्टिनोमीटर के द्वारा मेजर किया जाता है, ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे कह रहा है संतानवे नंबर में कि calculate the energy produce by a four horse engine चार मिनट में, ठीक है। तो सबसे पहले बात यहाँ पे आप थोड़ा सा समझ लीजिए, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए यहाँ पे एक हॉर्स एक हॉर्स पावर इजकल टू कितना होता है, तो सात सौ छियालीस वाट होता है। समझ गए बातों को। अब यहाँ से आपसे पावर तो पूछा है लेकिन ये हॉर्स में दिया हुआ है, पावर तो पूछा हुआ है आपके लेकिन हॉर्स में दिया है, तो कैसे कन्वर्ट कीजिएगा, तो यहाँ कितना फोर हॉर्स है, तो फोर गुने में कितना, तो सात सौ छियालीस गुने में कितना, तो यहाँ पे आपको मिनट, यहाँ पे देखिए किसमें पूछा है, तो आपको जूल में पूछा है, तो जूल में के लिए देखिए ये किसमें है, तो वाट में है। वाट का मतलब क्या होता है कि जूल पर सेकेंड होता है, मतलब इसमें हमें टाइम से गुना करना पड़ेगा, ये आपको समझ में आ रहा है। तो चार गुने में कितना करना पड़ेगा, तो सिक्सटी, क्योंकि चार मिनट में दिया है। तो जब इस सबको आप गुना कीजिएगा ना तो आपको आ जाएगा आराम से, गुना कर लिया, इसमें एक हज़ार से डिवाइड कर दीजिएगा, ठीक है।
एक हज़ार से डिवाइड कर दीजिएगा तो आपको यहाँ पे जो भी यूनिट आएगा वो किसमें, तो किलो जूल में आ जाएगा। और कितना आ जाएगा, तो सात सौ सोलह point one six kilo joule आ जाएगा। समझ गया। चलिए आगे देखते हैं। आगे आपका अंठावन क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए कह रहा है कि उर्सा मेजर कॉन्स्टेलेशन और great bear constellation can be seen clearly in की मतलब मंथ। तो कौन से मंथ में क्लियरली देखा जाता है, तो ये अप्रैल मंथ में क्लियरली देखा जाता है। समझ गया। चलिए आगे देखिए, ये सब क्वेश्चन एक्चुअली है ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, ऐसे क्वेश्चन को आप छोड़ भी सकते हैं। जहाँ कंसेप्चुअल क्वेश्चन जो रहता है ना वो मैं आपको बता ही देता हूँ अच्छे से डिटेल करके, ठीक है। चलिए देखिए निन्यानवे नंबर क्वेश्चन क्या है। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन एक्चुअली इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ये फैक्ट है लेकिन याद रखना पड़ेगा। Which one of the following flowing is a collection of gas dust और ए पेयर ब्राइट बॉल, मतलब कौन सा ऐसा है, मतलब कलेक्शन है जो क्या होता है कि गैस से और डस्ट से बना होता है और आकाश में वो दिखता है एकदम चमकीला तारे की तरह, ठीक है, और उसका लंबा एकदम पूंछ होता है, तो ये कौन सा होता है, कोमेट होता है, धूमकेतु होता है, ठीक है। यही ऐसा दिखाई देता है आकाश में, पूरा ब्राइट दिखाई देता है और कैसा होता है, मतलब ये बना होता है गैस से और डस्ट से बना होता है, ठीक है, धूल कण से बना होता है। चलिए देखिए हंड्रेड नंबर क्वेश्चन क्या है, कह रहा है कि कौन सा स्टेटमेंट इसमें करेक्ट नहीं है। तो देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन चार है ये करेक्ट नहीं कि इंटेंसिटी ऑफ अर्थ क्यूब जो मेजर करते हैं बैरोमीटर से, नहीं ये गलत दिया है कि बैरोमीटर से हम क्या मेजर करते हैं, तो एटमॉस्फेरिक जो प्रेशर होता है ना इसको हम बैरोमीटर से मेजर करते हैं। बाकी हम भी हम ऑप्शन को देख लेते हैं कि क्या है। तो देखिए जो अर्थ का जो कोर बना होता है किसके बना होता है, तो आयरन और निकल से बना होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिए, ठीक है। मरकरी जो है सबसे क्या हॉटेस्ट प्लानेट है, ठीक है, मतलब सोलर सिस्टम के अंदर सबसे हॉटेस्ट कौन है, तो मरकरी है, समझ गए, इतना आपको याद रखना है। देखिए all the galaxy move from मतलब फ्रॉम अवे वन अनदर, तो देखिए एक दूसरे से सब क्या हो रहा है कि दूर जा रहा है, जितना भी गैलेक्सी है ना, सपोज कीजिए ये गैलेक्सी है तो ये भी इधर जा रहा है तो दूसरा गैलेक्सी इधर जाएगा, मतलब एक दूसरे से दूर जाते हुए प्रतीत होता है, ऐसा दिखाई देता है हमें, ठीक है। तो इतना ही क्वेश्चन था दोस्तों आज के लिए, तो आज तक इतना ही रखते हैं, ठीक है। अगर दोस्तों अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए, क्योंकि आपको पता है जब मैं मतलब स्टार्ट करता हूँ क्वेश्चन तब से लेकर के आपको एक सेकेंड भी टाइम बीच में ख़राब नहीं करता हूँ, सबके सब टाइम आपको उपयोगी आपके लिए बनाता हूँ, ठीक है। तो आप इन बातों को ध्यान रखिए, ठीक है। तो आपको इतना तो फर्ज बनता है कि लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और आप हमेशा मोटिवेट रहिए और पढ़ते रहिए मन लगा के, आपका सिलेक्शन जरूर होगा, ठीक है। तो thanks for watching, okay bye, जय हिंद दोस्तों।